गाइस आज अपन इस वीडियो में बात करने वाले हैं बैंक औब बढ़ोदा के डिजिटल लोन के बारे में जहाँ पर यहाँ पर आप लोगों को एक माइक्रो लोन मिलने वाला है यहाँ पर आप लोगों को किसी भी परकार की डॉक्युमेंट देने की जरूरत नहीं है सिर्फ 5 मिनिट में आप लोग अपलाए करके इस से लोन ले सकते हैं क्योंकि मैंने खुद 25,000 रुपे का इस एप्लिकेशन की मदद से लोन लिया है और अगर फ्रेंड्स इस कंपनी के या फिर नेम की बात करी जाए तो यहाँ पर यह लोन आप लोग को ओफिशल बैंको बढ़ोदा के एप पर ही मिलने वाला है जहाँ पर एक नया ओप्शन एड हुआ है और अब आप लोग बहुती आसानी से इस लोन को ले सकते हैं आपको यहाँ पर कोई भी डॉक्यमेंट देने की ज़रुरत नहीं है इंट्रेस्ट की बात करी जाए तो यहाँ पर आपका इंट्रेस्ट 60% से लगने वाला है साथी फ्रेंड्स यहाँ पर टेन और आपको पूरे 2 साल का मिलने वाला है फिलाल मैंने एक साल के लिए यहाँ पर लोन लिया है जो कि मैं आप लोग को यह सारा statement यहाँ पर मेनी screen पर दिखा देता हूँ अब अपन बात करते हैं कि आप लोग कैसे इस से apply करके लोन ले सकते हैं इसके लिए सिंपली सबसे पहले आप लोग को प्ले स्टोर पर जाना होगा और प्ले स्टोर पर जाकर आप लोग को सर्च करना होगा बी ओबी एम कनेक्ट प्लस यह एक ओफिशल एप है बैंक को बढ़ोदा का यहाँ पर आप लोग जैसी इस application को अपने mobile phone में download करते हैं तो यहाँ पर आप लोग को अपने registered mobile number से जिसमें कि आपका bank को बढ़ोदा का account है उस registered mobile number से आप लोग को अपना एक account create करना रहता है यहाँ पर आप लोग अपना bank statement भी upload कर सकते हो और जितने भी transactions वगेरा आप लोग देखना चाते हो तो वो आप लोग bank statement निकाल कर भी देख सकते हो साथी friends यहाँ पर आप लोग digital loan भी ले सकते हो जो कि एक नया future add हुआ है तो guys चलिए मैं इस application को download करता हूँ और आप लोग को next step बताता हूँ कि आप लोग कैसी यहाँ पर loan ले सकते हो so guys जैसी आप लोग इस application को download करेंगे simply अपने registered mobile number डालके simply OTP से verified करेंगे आपका account OTP से verified हो जाएगा simply आप लोग को यहाँ पर एक pin create करना रहता है तो 4 digit का आप लोग pin create करके अपना account create कर लीज़े जिसमें कि जितना भी आपका bank statement है वो सारी चीज़े यहाँ पर fill up हो जाएगी और सारा statement आपकी on screen पर दिखाई देगा so guys यहाँ पर मैं screenshot का use कर रहा हूँ क्योंकि यहाँ पर मैंने photos लेने की कोशिश करी थी लेकिन कुछ privacy policy की वज़े से यहाँ पर इनसे photo click नहीं हो रही है इसलिए मैं यहाँ पर अपने second mobile से photo click करके आप लोग को सारी प्रोसेजर बता देता हूँ ताकि आप लोग को आसानी हो सके इस application से loan लेने में यहाँ पर simply आप लोग को एक option दिखाई दे रहा होगा digital loan का जैसी आप लोग यहाँ पर click करेंगे click करने से पहले आप लोग को मैं बताना चाहूँगा कि आप लोग जितना भी transactions अपने mobile में करते हो इस bank account पे उसी base पे यहाँ पर आप लोगों को approval मिलने वाला है क्योंकि एक micro loan आप लोग को यह company provide कर रही है जैसी आप लोग यहाँ पर digital loan पर click करेंगे click करने के बाद friends अब आप लोग को यहाँ पर एक autopop दिखाई देता है जहाँ पर यह अभी बता रहा है कि मैं 25,000 रुपे तक का loan यहाँ पर ले सकता हूँ मतलब friends यहाँ पर आप लोग जितने के लिए eligible हो आप लोग सिर्फ उतना ही loan amount ले सकते हो कम ज़्यादा कर सकते हो फिलाल में इस application में 25,000 रुपे के लिए eligible हो तो simply आप लोग को सारा statement आपके screen पर दिखाई देगा I mean कि आपकी मंतली EMI कितनी आने वाली है so guys इस बात का आप लोग को ध्यान रखना होगा कि यहाँ पर आपको interest 16% देना होगा so guys जैसी आप लोग यह procedure complete करेंगे complete करने के बाद आपको नीचे एक option दिखाई देता है term and conditions का तो आप लोग जैसी इस पर click करके next पर click करेंगे click करने के बाद friends अब आप लोग यहाँ पर मेरी screen पर देख सकते है कि यहाँ पर जो मुझे final approval मिला था वो मिला था 25,000 रुपे का so guys यहाँ पर interest की बात कर जा है 60% आपका interest लगने वाला है मैंने यहाँ पर 10 और सिर्फ 12 मंत का ही choose किया है और आप लोग देख सकते है मेरी monthly EMI यहाँ पर अगर मेरे को 12 time EMI पे करना है जो कि मेरे automatically अपने account से ही debit हो जाएंगे मतलब automatically आपके account से debit हो जाएंगे date आप लोग के on screen के सामने mention दिख जाएगी so guys यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं 2268 रुपे मतलब यह मेरे को 12 EMI पेट करनी होगी जो कि यह सारी EMI मेरे account से auto debit हो जाएगी अगर interest की बात करी जाए तो यहाँ पर कुछ मेरा 2200 से 2500 रुपे के अंदर ही interest लगने वाला है मतलब पूरे साल का so guys अब आप लोग को decide करना है कि आप लोग इससे loan लेंगे या फिर नहीं लेंगे अगर आप लोग को loan लेना है तो simply आप लोग को confirm पर click करना है click करने के बाद friends यहाँ पर कुछी second हो में I mean मुझे तो इतना समय नहीं लगा सिरे 5 मिनिट का मैं आप लोग को बोलूँगा 5 मिनिट में friends सारा loan amount आपकी account में deserves कर दिया जाता है इसका भी मैं आप लोग को proof बता देता हूँ जिससे कि आप लोग को trust हो सके कि यहाँ पर आप लोग loan ले सकते हो सो गाइस यहाँ पर आप लोग मेरा सारा statement देख सकते हो मैंने यहाँ पर 25,000 रुपे का loan लिया है जो exact मुझे 12-12-2020 को मेरा account में receive हुआ है तो यहाँ पर जो account मेरा account में credit हुआ है उसका भी मैं आप लोग को screenshot दिखा दूँगा ताकि आप लोग को trust हो सके तो गाइस यहाँ पर आप लोग को without document के loan मिल रहा है तो अगर आप लोग भी eligible हो और आपके mobile में भी ऐसा कोई offer दिख रहा है तो आप लोग चाहें तो B.O.B. की मदद से बहुत ही आसानी से घर बैटे loan ले सकते हो अगर आप लोग को कोई और सवाल पूछना है या किसी other bank से related आप लोग को इस type के loan देखना है तो आप लोग हमारी channel पर एक बार विजिट कर सकते हैं मैंने बहुत सारे bank को के बारे में बताया है साथी friends आप लोग एक बड़ा loan amount लेना चाहते हो bank को बड़ोदा के बारे में bank को बड़ोदा से तो इसके बारे में भी मैंने आप लोग को बताया तो आप लोग चाहें तो वो वाली वीडियोज भी देख सकते है सो गाईस ये वीडियो आप लोग को कैसी लगे वीडियो में हमें जरूर बताईएगा इतनी ही जादा यूसफुल वीडियो में आप से भी कले हमेशा लेके आता रहता हूँ मिलता हूँ दूस्तों मैं आप लोगो नेक्स्ट वीडियो में जैहिंत बंदे मातरम